है लो नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका यूटूब चैनल पवन कुमार स्नेक हैंडलर में तो दोस्तों जैसे कि आज क्या देने बताईएगा मंगलवार और कुछ खास बात नाग पंचमी है तो दोस्तों आज नाग पंचमी के दिन एक और जगह सांप निकला है गाउं पापडी नंगला तो दोस्तों ये पापडी नंगला हमारे गाउं से कुछ ही दूरी पर पड़ता है यहां पर आए हुए हैं और घर में एक कोपरा सांप है एक नाग ही बैठा है तो नाग पंचमी के दिन नाग को पकड़ते हैं और दिखाते हैं आपको आईएगा तो दोस्तों जैसे कि ये घर है और घर के अंदरी ने यहाँ पर अपना जो यह दुकान बना रखी है सिलाई का काम जो है करती है और कुछ भी ऐसे सामार रख रख के जो गाउं में ज़रूरत पड़ती रहती है तो एक दुकान बना रख के छोटी सी और यहीं पर साप उच तो दोस्तों बहुत ही खतरनाक लुजए तो उसको समझाएं और गर के अंदर यम्रा ना गए, दोस्तो यह जब घर के अंदर के आये ही जाता है तो गलती से और कैसे भी हाथ या पैर पर जाता है तो दोस्तो यह उसको काट लेता है बहुत होग जाती है सबसे जादा घरों के अंदर दोस्तों जो भी लोग मेरी वीडियो को देख रहे हैं वो एक बात ध्यान से सुनें जिनके घर में जहां भी संदूक वगेरा होते हैं और जो इटो पर रखे हुए होते हैं इस तरह से देखिएगा कैमरामेंट पास आईए जरा दिखलाईएगा तोस देखा दू आप इधर इस तरह से जो इंटर पर रहते हैं इनके नीचे ये साप घर में आका छुप जाते हैं और मैं यह नहीं कहूँगा कि ये साप अचानक से आया घर में इनके घर की रेठान ऐसी है कि इसमें पहले से साप ये रहरा होगा और हो सकता इसने अंडे हमेली दिवाट लेका इसंगा희 करती हूं अदे कर दिचित on सब दोस्तोर चूप कर बैठाब्टी ससमाने मैं आन जाती है यह आम बात तो घर अक्सर करते मैं एक सब्सक्राइब करते रहेगा कंई लगाए पहले सब्सक्राइब दिखाते हैं तो कहां इसमें लिखा लगार मो और यह तो दो दीवारों के बीच में फिर यह रहा यह रहा यह बैठा है कोई सब्बल लाके दो जल्दी से सब्बल आजे हैं इस दिखाओ दिखाओ जी तो दिखाओ जी तो दिखाओ दिखाओ जए कि भाई अक्र vår यहाय टरिखाओ गुल मुफ्सक्षा 作र्कें थे क्जिष्ट सक्षपगा थे यह हुआर फो फैल्दी पर दरो को सानननी है कई दबलें १ानरी कि कआं जो दो बहू है कर दो झालिए झालवका नहीं थाोभ। अब लोग को लोगा बार कुला रहों वाला रहां सब्साइब शेयर कि अब दोलो बाबा दूरो काट लोगे करें रहें तो नोर्मल सा दिखने वाला साफ मैं बताना चाहूंगा कि इन्डिये नॉर्मल सा दिखने वाला साफ बहुत ही जहरीला और खतरनाक साफ है जीसे कोब्रा के नाम से गाउं में अक्सर कर लोग जानते हैं किताब हम इसके लिए इंडियाल स्पेक्टिकल कोब्रा के नाम से जानते हैं और देखें इसका बहुत ही एक बड़ा सा और खतरनाक सा होड में आपको दिखलाता हूं अभड़ ये रहते हैं? चलिए इसको डब्यम पैक करते हैं कि लाव डखकल यह पकलने तो दोस्तों कल्या इसको डब्यम पैक और ले चलते इसको जंगल में आज नाग पंचिमी का जैसे की दिन है और लोग बहुत सारे लोग आज नागों को दूद्ध पलाने के लिए गई होंगे तो मैं लोगों से बात करना चाहता हूँ आज कौन-कौन गया था दूद्ध चड़ाने नाग तो कहां गयी थे कुगा है हमारे गर के पास माँ तो दूद्ध लाता नागों ने पिया दूद्ध नहीं तो नागों ने पिया था दूद नहीं आपने आपकी तो बहुत उमर जाता है मुझसे और अपने शाम को दूद्ध पीते हुए देखा है किसी ने देखा है कभी साप को दूद्ध की दे यह किसी ने देखा है सवेरा को देखा है दूद्ध को पी रहाता है तो कैसे पी रहाता वो मुगाड़के या जीव से चाटके जीव से चाटके दूद को पी रहाता है अच्छा कितना पिया होगा लगबक कितना कर रखो कटोरी में एसे हमा तुमा निरेजनि लारें प्या करे को ना पी रोगो दोस्तों पता नी मैंने जानता अरे लो दूद भी आ गया दोस्तों दूद भी आ गया चलो अब एक बार प्रेक्टिकल करके दिखाई देते हैं तो सब से पहले तो आप दूद रखकर दूद दूर साबदान खड़े हो जाए दूर बुल बाई चांस गलती से हां से छूट ग अब थोड़ा दूरी बना लो और है तो चलिए देखते हैं के साब दूद पीता है या नहीं कि अ तो दोस्तों चलिए देखते हैं साब दूद पीता है कि नहीं इसके मूँ को बिल्कुल हम दूद पर ही रख देते हैं और देखते हैं कि आज यह दूद पीता है या नहीं कि कैमरा बैन पास आकर के दिखला यह पी रहा है उसको सूंग रहा है जीब से दूद नहीं पीता ह पीएगा तो मुझे पीएगा जिस तरह से मैंने सांपों को पानी पीते हुए दिखलाया है दोस्तों तो यह सांप दूद को सूंग भी नहीं रहा है उसका टेस्ट बिल्कुल चक भी नहीं रहा है देख लीजिएगा आप केमराबन पास आकर के दिखलाया और पास आईएगा कोई बात नहीं मैं सापदान हूँ अच्छा अच्छा बावाजी का कहना है मीठा डाला नहीं है तो चलिए देखते हैं क्या साप दूद को पीता है तो लोग तो कहेंगे अभी ये सूंकर जीव लिकाल कर सूंकर देख रहा है लेकिन ये इसको पी नहीं रहा है केमराबन पास आईए जो रपास और पास आजे जूब मत करिएगा बिल्कुल पास आगे नॉर्मली दिखला हुआ मैं इट गाते हैं किसे थे faith नहीं उसने देखा यह मुला नगश्य को किसने देखाया है कि दोस्तों दूद का इसका इससा डूद का कुछ ने लिया देना नहीं है नाई यह डूति हैं बता दू यह जिंदे जीओं को खाना पसंद प covet जिशर और मैडक और चडिया दोस्तों चुहा और मैडक और चडिया और चडिये के अंडे यह ऐसी चीजों को खाना पसंद करते हैं ना कि यह मरे हुए जीवां को और ना ही यह इस तरह के दूद को या सबजी को या रोटी को इन चीजों को खाना बिल्कुली पसंद नहीं करते दोस तो दोस्तों आजके हम अलीगड के पास जमा नहर के पास यह थोड़ा सा जंगल बचा हुआ है तो यहाँ पर आचके हैं सापो को आज़ाद करने के लिए जैसे की नाग पंचिमी है और अभी दो जगह से कोब्रा को रेस्कू किया है तो इनको अब मुझे अलीगर जाना पड़ रहा है कुछ काम के लिए तो इनको राश्ते में यहीं पर रिलीज करते है और कैमरा मैन ना होने के कारण दोस्तो दिकत थोड़ी सि आ रही है अँजां लोगों से वीडियो बनवाना पड़ रहा है तो उसमें कहीं कहीं बिलर आ जाता है वीडियो साफ नहीं आपाती है या वीडियो हिलती हुई जादा आती है तो इस चीज के लिए माफी चाहता हूं कैमरा मैन ना होने के कारण यह सब दिक्कत है आ रहे हैं वीडियो में थोड़ी बहुत तो इसको आप जेल लिजिएगा दोस्तो और चलिए अभी मैं ठीक से वी तो चलिए दोनों डब्मों को खोल दिया है कि किस तरह से बैटा हुआ उपर को मूँ करके काटने के लिए बिल्कुल तैयार इनका मूँ अभी है कि अ जब आप कि अ अ एक तो जा चुका है बहुती तेज रफ्तार में दूसरे को भी निकाल के हैं का नियुक्त गॉर्पी एज दूसरे को भी निकाल के हैं हुआ हुआ है हुआ है हुआ है कि अ कि pacले तो कि अपे हैं शुकम क उता चर कहास्टा कि उतर है उता है जाला जुब समय कि आद को तो फेप्ल कि ए अद। कि अथा गना है और थो नुकम कि युकित खुभर depends ड्रहा है